Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
स्वर कोकिला Lata Mangeskar का रविवार को मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में निधन हो गया। बीते दिनों कोरोना से संक्रमित होने के बाद उन्हें ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। Lata Mangeskar के जीवन की अनेक ऐसी घटनाएँ हैं जो नई पीढ़ी को भविष्य में भी प्रेरणा देती रहेगी। यह बात बहुत कम ही लोगों को मालूम होगा कि अपने जीवन में पढ़ने के लिए वह केवल एक दिन स्कूल गई थी। इस बारे में भी एक दिलचस्प वाकया सामने आता है। समाचार एजेंसी पीटीआई ने किताब के हवाले से बताया है कि अपने स्कूल के पहले दिन Lata Mangeskar अपनी छोटी बहन आशा को अपने साथ ले गई थी। बहन को साथ लाने पर शिक्षिका ने विरोध तगड़ा विरोध किया था। इस पर लता गुस्से में घर वापस लौट आई थी और फिर कभी भी स्कूल नहीं गई। बताया जा रहा है कि इस घटना के वक्त लता जी की छोटी बहन आशा जी लगभग दस महीने की थी। घर पर सीखी मराठी। किताब के मुताबिक बाद में लता जी ने घर पर ही परिजनों की मदद से मराठी वर्णमाला सीखी। मराठी में ही लता जी ने मूल बातें पढ़ना और लिखना सीखा। Lata Mangeshkar in her own voice नामक किताब में लेखिका और फिल्म निर्माता नसरीन मुन्नी कबीर कहती हैं कि लता जी ने बताया था कि वह लगभग तीन या चार साल की रही होगी जब उन्होंने अपने नौकर विट्ठल, जो उस समय किशोर था, मराठी वर्णमाला सिखाने के लिए कहा था। श्री गणेश से हुई थी शुरुआत। नसरीन मुन्नी कबीर ने लता जी से वार्तालापों का Lata Mangeshkar in her in voice in her own voice नामक किताब में संकलित किया है। बकौल लता जी उन्होंने घर पर ही मराठी का अध्ययन किया था। हालाँकि लता जी ने इससे पहले कुछ नर्सरी कक्षाओं में भाग लिया था। लता जी के मुताबिक जब शिक्षक ब्लैक बोर्ड पर श्री गणेश लिखते थे तो मैं इसे पूरी तरह से कॉपी करती थी। इससे मुझे दस में से दस अंक मिले थे। लता जी के मुताबिक यह तब की घटना है जब उनकी चचेरी बहन बसंती सांगली में उनके घर के ठीक सामने एक मराठी माध्यम से स्कूल में तीसरी कक्षा में पढ़ रही थी। कभी-कभी वह अपने चचेरी बहन के साथ जाती थी। जब बसंती को संगीत की शिक्षा दी जाती थी तब Lata Mangeskar शिक्षिका के गायन को ध्यान में सुनती थी। इस किताब में लता जी ने इस वाक्य का भी जिक्र किया है कि बकौल लता जी एक दिन जब शिक्षिका ने उनकी ओर इशारा करते हुए चचेरी बहन से पूछा कि वो कौन है, जब लता जी ने चहकते हुए कहा था कि मैं मास्टर दीनानाथ जी की बेटी हूँ। शिक्षिका ने कहा वह इतने महान गायक हैं, क्या आप गा सकती हैं? लता जी ने उनसे कहा कि मैं कई राग, मालकौंस, हिंडोल आदि गा सकती हूँ। इसके बाद शिक्षिका ने उन्हें सीधे स्टाफ रूम में ले गई जहाँ सभी शिक्षक बैठे थे। उन्होंने लता जी से गाने के लिए कहा था। आशा की गोद में लिया और चली गई स्कूल। लता जी के मुताबिक उन्होंने हिंडोल पर एक शास्त्रीय संगीत गाया। तब वह चार या पाँच साल की रही होगी। लता जी कहती हैं कि उसी दिन मुझे स्कूल में दाखिला लेना था। तब आशा की उम्र करीब दस महीने की रही होगी। मैंने आशा को अपने बाहों में लिया और सीधे स्कूल चली गई। लता जी कहती हैं कि मैं अपने गोद में बहन आशा को लेकर कक्षा में दाखिल हुई। शिक्षिका ने इसका विरोध करते हुए कहा कि यह बच्चों को लाने की अनुमति नहीं है। मैं गुस्से में थी, उठी और आशा को लेकर घर आ गई और कभी भी स्कूल नहीं गई।
ऐसे करती थी गायन की तैयारी। लता जी के मुताबिक उन्होंने चचेरी बहन इंदिरा से और बाद में मुंबई के लेखराज शर्मा नाम के एक व्यक्ति से हिंदी सीखी। इसके बाद उर्दू, बंगाली और थोड़ी पंजाबी सीखी। लता जी संस्कृत भी समझ सकती थी। लता जी ने तमिल भी सीखने की भी कोशिश की। यह पूछे जाने पर कि वह कोई गीत कैसे याद करती हैं, इस पर लता जी का कहना था कि भले ही शब्द उर्दू या किसी अन्य भाषा में हो, मैं पहले हिंदी से में गीत लिखती हूँ, गीत के नोट्स बनाती हूँ और किस बिंदु पर और किस शब्द पर जोर देना है उस पर फोकस करती हूँ। बाद में धुन के साथ गीत के बोल को पीरो देती हूँ। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.